मैं हूँ नफीसा खान और आप सुन रही हैं फिल्मी बीट डायरेक्टर राम आधवाने की फिल्म नीजा सिनेमा घरों में रिलीस हो गई है रियल इसिडेंट पर बेस्ट इस फिल्म में सोनम कपूर, शवाना आजमे और शेक रवजियानी ने एहम करदार प्ले किये हैं फिल्म की कहानी नीजा सोनम कपूर के इर्द-गिर्द खूमती है जो पन M-73 में फ्लाइट अटेंडेंट हैं पांस सितंबर 1986 को इस फ्लाइट को कराजी एरपोर्ट पर चार आतंक वादियों के जरिये हाइजेक कर लिया जाता है इस दोरान नीजा कॉक्पिट में बैठे पाइलेट को फ्लाइट के हाइजेक होने के बारे में इंफॉर्म कर देती हैं और वो वहीं से बाहर निकल जाते हैं इधर आतंक की पाइलेट चेतावनी देते हैं कि यदि पाइलेट को नहीं बुलाया गया तो वो हर आदे घंटे में एक शक्स को मौत के घाट उतार देंगे नीजा फ्लाइट में बैठे लोगों को बचाने का जिम्मा उठाती हैं क्या नीजा अपने मकसद में काम्याब होती हैं इस दोरान वो किस तरह अपनी बहादूरी का सबूत देती हैं ये जानने के लिए आपको ये फिल्म देखनी होगी बात करें अगर राम माधवानी की डारेक्शन की तो उन्होंने इस फिल्म के लिए कड़ी मेहनत किये जो की फिल्म में साफ दिखाई देती है फिल्म शुरू से आखरे तक आपको बादे रखने में सफल होगी उन्होंने नीजा की प्रोफेशनल और परसनल लाइफ को परदे पर बहुँ भी उतारा है हाँ एक कमी ये जरूर खलती है कि फिल्म में आतंकवादियों ने जिस भाशा का इस्तमाल किया है वो समझ में नहीं आती इसके लिए English subtitles यूज किये गए हैं ऐसे में जिन लोगों को English नहीं आती उन्हें कहानी समझने में दिक्कत आ सकती है बात करेंगर फिल्म में Actors के एक्टिंग की तो सूनम कपूर ने नीजा के किरदार को बखो भी निभाया है इसके अलावा नीजा की मा के रोल में शवाना और पिता के रोल में हारीश टीकू काफी शानदार लगे हैं सिंगर शेखर रवजियानी का रोल छोटा है लेकिन अपने रोल में वो फिट बैठे हैं बात करेंगर फिल्म के म्यूजिक की तो म्यूजिक इस फिल्म का अच्छा है। फिल्म का रोमांटिक गाना, गहरा इश्क और ऐसा क्यूमा काफी अच्छे लगते हैं सुनने में। इसके अलावा फिल्म का अंथम जीते हैं चल्ड, पहले ही सुर्ख्यां बटोर चुका है। अब बात करते हैं कि इस फिल्म को क्यूं देखें और क्यूं ना देखें। अगर आप एक अच्छी सी बाइपिक का इंतजार करना हैं तो कहीं न कहीं ये फिल्म आपको थोड़ा बहुत निराश कर सकती है। पर अगर आप सोनम कपूर के फैन है और उनकी एक्टिंग देखना चाहते हैं तो ये फिल्म ज़रूर देखें क्योंकि इस फिल्म में सोनम कपूर की एक्टिंग वाकई काबिले तारीफ है। फिल्हाल इसी खबर के साथ फिल्मी बीट में बस इतना ही।